जैपुर में अध्यापक भर्ती में 50 फिस्दी महीला अरक्षन का विरोध तेज हो गया है गुरुवार को जैपुर में सहीद इसमारक पर हजारों बेरुजगारों ने सरकार के निर्ने के खिलाफ प्रदर्शन किया धरना हटाने का विरोध करने पर अलस्तान युवा शक्ति महासंग के प्रदेश अध्यक्ष मनोज मीना सहीत पांच जनों को गिरफतार कर लिया गया उधर युवा हल्ला बोल विविरोध में उतर आया है संगठन ने चेतावनी दी है कि फैसला वापस नहीं लिया गया तो चक्का जाम करेंगे अध्यक्ष इरावोस ने कहा कि अगर सरकार हम नियम को लागू करना चाहती है तो सबसे पहले इसको मंत्री मंडल और भाश्वा संगठन में लागू करना चाहिए राजदानी के शहीर इसमारक पर हम खड़ें यहां पर आपको बता दें कि तिरतेश रेणी में जो महिलाओं को 50% आरक्षण दिया गया है उसके विरोध में यह तमाम लोग यहां पर मौजूद है जानना चाहेंगे इंगे सर हला कि कुछ संग्ठन और कुछ महिला हैं इसका सवागत कर रहे हैं आप लोग विरोध कर रहे हैं विरोध का क्या क्या रही है ने ञी hein तो जो राजिस्तान की पढ़ने वाली महिला है वो तो स्वागत करने के लिए फोच नहेरी महिला यह कोर पोंच रही है जिनके जिनके उमर 55 साल है 50 साल है वो तैयारी करती नहीं क्योंकि जो बेहने तैयारी कर रही है उनके भाई तो यहाँ पे हैं और उन बेहनों की सान भूती है कि इस बिल को वापस लिया जाए और सरकार वोटवेंग की राजनिती के चलते हैं इसको लेके आई हैं और को उद्यस नही सरकार बिना कोई पोलेशी के बिना कोई सोची समझी रणिती के तहब बस आनल पानल में जारी कर दिया वोटवेंग के लिए और यह सरकार के लिए यह बिल सरकार के लिए कबर खोदने का काम करेगा क्योंकि बजनलाल जी यॉग मुद्वे पहले ही बेक फुट पे हैं और इस बिल को लागे और बेखुट पे आगे फेपर लीक पे इन से कुछ हुआ नहीं ऐसा ही बरति को लेके अभी तक कोई बयान नहीं आया बरतिन बेजारी होती नहीं ऐसा इन्होंने अलक्षन लेके आया है जो समाज में तनाव की स्थिती पैदा कर रहा है अगर 50% सीटे सी होट होगे हैंडी केंप होगे तो यह आकड़ा पहुंचता है साब 90 के आसपास में अब यह पता हो सो सीटों में से दस सीटों में स्थी एस्टी सी ओवी सी एडवलुएस एमबी सी जर्मल वह लोग कहा जाएंगे यह राजिस्तान में 44 लाग बेरोजगार युआ है उनके स पिछली सरकार में आपने काफी कुछ संघर्च करा था और इस बार भी लगातार जब से सरकार बनी आप संघर्च की राहा पर है देखो ऐसा है जब यूआओ की पेड़ा देखता हूँ यूआओ की समशा सुनता हूँ तो संघर्च मेरे को करना पड़ता है क्योंकिन कर दिया और वहाँ जो कारी है बजला सरकार कर रही है ने कर रही है वारी है आप मेरे को यह बता हो कर रहे है क्या किया कि नहीं क्या है नहीं है इनके जो भी कारी है यूओं के खिलाप हैं अगर इस बिल्कों वापस नहीं लेते हैं तो बड़ी मजबुदी से यूओं के लड़ी जाएगी एक तरह तो आप यहां पर यूओं के साथ भरना प्रदेंशन कर रहे हैं तो उनको लेकर तो मैं नहीं रोल ठीका टिपन यह सीधी राजनीती है और मेला से सक्ष्टी करना है काम लोग सबां 50% करिया है विदान सबां में करिये और बजनलाल जी आप खुद CMA की कुर्ची छोड़ के किसी मेला की मुखंतरी बनाईए ना अच्छा मशत जाएगा राजिस्तान में यूओं को मानेंगे यूओं के को अपनी कारिये किया आप कुछ कारिये तो करनी रहा है और अपनी घर के महला से स्वागत कर आघर रहा हैं एसा स्यह वारते है राजिस्तान में लोग पहुंच नहीं रहे है यह यह आपके पास आते हैं बर्तेन लिक ब्यवांऑ 한드 टे क्रूर स्वाच्टी है कर सुपक्तılar इर सकते हैं में पुलिय को वहां झाइए हंड और चुकल के निकलते हैं या तो सरकार से और लेगी या फिर हम घरी नहीं जाएंगे तो हमारे कोई फ़रक नहीं पड़ता है लेकिन सरकार को बिना जुकाए मनोज मेरा तो पीछे नहीं अटेंगा आपना देखा है यह ते तमाम जुक है तर्केशेडी में बहिलाओं को जो पचास परसंट आरक्शन जो दिया गया है उसके बिरोध में आज ये राजधाली जैफुर के शहीद इसमारक पर आज ये एकटव हो और इनका साफतोर पर कहना है कि जब तक इस बिल को वापस नहीं लिया जाता तब तक इनका ये धरना परदरशन लगातार जारी रहेगा हो सकता है इनका ये आंदोलन भजनलाल सरकार के कुर्सी तक जाप हो छे सेयोगी केमरामेन अजय के साथ उमंग मातुर जनता दर्वा